नमस्कार, आपको और आपके पूरे परिवार को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। क्या भारत 2080 तक दुनिया का सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था वाला देश होगा? देखा जाए 21वीं सदी के अंत तक भारत दुनिया का सबसे बड़ा आर्थिक महाशक्ति वाला देश बन जाएगा। 2080 तक पता नहीं हम और आप लोग होते हैं कि नहीं होते हैं, जो आने वाली पीढ़ी होगी वह काफ़ी ज़्यादा ताकतवर होगी, आप सब जानते हैं। भारत का जीडीपी उस समय चीन के जीडीपी से 90 फीसदी बड़ा होगा और साथ में अमेरिका के जीडीपी से 30 फीसदी ज़्यादा होगा। जो Centre for Economics and Business Research ने अपने latest World Economic League Table report में जो आंकड़ा दिया है और उसने अपने बिजनेस स्टैंडर्ड के हवाले से जो आंकड़ा निकाला है और जो सीबीआर का कहना है कि 2024 से लेकर 2028 तक भारत औसतन छः दशमलव पाँच फीसदी की दर से लगातार विकास करेगा और उसकी अर्थव्यवस्था लगातार बढ़ती रहेगी, जिसके बाद भारत 2032 तक जापान और जर्मनी से काफ़ी ज़्यादा आगे निकल जाएगा। दुनिया की सबसे बड़ी तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था भारत 2032 तक होगा, यह सीबीआर का कहना है। देखा जाए अपने जो सीबीआर है, अपने डेमोग्राफिक एस्टिमेट और प्रोजेक्शंस की बदौलत 2080 के बाद भारत चीन और अमेरिका को पीछे छोड़ दुनिया का सबसे बड़ा आर्थिक महाशक्ति बन जाएगा। सीबीआर का कहना है कि इतनी बड़ी जो युवा जनसंख्या होगी और उसका जो मिडिल क्लास के मिडिल क्लास में काफ़ी ज़्यादा परिवर्तन होगा और उनकी इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था काफ़ी ज़्यादा मजबूत होगी और जो उद्यमिता है, जो भारत का उद्यमशीलता काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा ग्रोथ से बढ़ते रहेंगे, जिसके चलते वैश्विक आर्थिक एकीकरण में इकोनॉमिक ग्रोथ की गति में गति को तेज़ी देने में काफ़ी ज़्यादा उनका अहम भूमिका माना जाएगा। देखा जाए इससे पहले 2023 में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट बैंक गोल्डमैन ने कहा था कि भारत 2075 तक दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है और उस रिपोर्ट में कहा गया कि कि भारतीय अर्थव्यवस्था लंबी छलांग लगाते हुए जापान और जर्मनी की अर्थव्यवस्था को तो काफ़ी ज़्यादा पीछे छोड़ देगा और वो अमेरिकी अर्थव्यवस्था में पछाड़ कर चीन के बाद दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत की ही होगी। गोल्डमैन का जो जो अपना रिपोर्ट दिया था कि 2075 तक चीन संतावन ट्रिलियन डॉलर के साथ दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। दूसरे स्थान पर भारत बावन दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर के साथ भारत दूसरे स्थान पर होगा और अमेरिकी अर्थव्यवस्था इक्यावन दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर के साइज के बाद तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। लेकिन सीबीआर का कहना है कि 2080 तक भारत सबसे ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा उसकी जीडीपी जो ग्रोथ है काफ़ी ज़्यादा सबसे ज़्यादा हाई होगी।
और देखा जाए भारत की आत्मनिर्भर भारत के चलते ही भारत की अर्थव्यवस्था काफ़ी ज़्यादा मजबूत होगी। उस समय आप और हम हों या ना हो, जो आने वाली पीढ़ी होगी बहुत ज़्यादा प्राउड फील करेगी आप लोगों के चलते। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, ना भी आई होगी तो आप लोग एक फ्रेंड के नाते कर लीजिएगा। धन्यवाद, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। आपको और आपके पूरे परिवार को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप 2024 में अच्छी सोच रखिए, आप जरूर सफल होंगे। धन्यवाद।